घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसा नुस्खा और रामबाण नुस्खा लेकर आए हैं हम आपके लिए, जिसके इस्तेमाल से आप अपने चेहरे की पुराने से पुरानी और जिद्दी झाइयों को ख़त्म कर सकते हैं, वो भी बहुत आसानी से और घरेलू उपाय से। दोस्तों, चेहरे पर पड़ी हुई झाइयाँ चाहे किसी भी वजह से हों, वो सारी की सारी ख़त्म हो जाएंगी। इसके लिए हमें चाहिए एक केला, गुलाब जल, खसखस के रस की कुछ बूंदें और ग्लिसरीन। दोस्तों, बनाने की विधि और इस्तेमाल करने का तरीका हम आपको बता देते हैं। सबसे पहले आप एक केला लें, अच्छा पका हुआ केला होना चाहिए, और उसके गूदे को मसल कर एकदम लसलसा पेस्ट बना लें उसको, और उसमें दो चम्मच गुलाब जल डालें और उसमें दो से तीन बूंद खसखस के रस की डालें और करीब चार या पाँच बूंद ग्लिसरीन की मिला लें और इसको बहुत अच्छे से मिक्स करके एक कांच के बर्तन में, कांच की बोतल में भर कर रख लें। दोस्तों, ये वाली दवा आप एक हफ्ते तक रख सकते हैं, एक हफ्ते तक इसका इस्तेमाल कर सकते हैं रखने के बाद। इसके बाद आप यदि इस्तेमाल करें तो आप नई दवा बना सकते हैं इसके लिए। दोस्तों, यदि आपके चेहरे की स्किन बिल्कुल सूखी रूखी जैसी हो गई है तो मेकअप करने से पहले मेकअप ना करें और अपने चेहरे पर इस दवा को, इस फेस पैक को क्रीम की तरह पूरे चेहरे पर लगा लें और जब ये सूख जाए, दवा सूख जाए, तो उसके बाद आप गुनगुने पानी से इसको अच्छे से धो लें। उसके बाद आप मेकअप वगैरह कर सकते हैं। वैसे तो मेकअप नहीं करना चाहिए क्योंकि उसमें केमिकल्स वाले जो चीज़ें होती हैं उनको इस्तेमाल प्लीज़ ना करें। जब तक आप इसको, इस फेस पैक को लगाएंगे उस दौरान आप कोई केमिकल वाली चीज़ अपने चेहरे पर ना लगाएं तो ज़्यादा अच्छा होगा। दोस्तों, इसे आप हफ्ते में कम से कम तीन बार करें और तीन बार करने के इस्तेमाल से, कुछ दिन के इस्तेमाल से आपके चेहरे की झाइयाँ दूर हो जाएंगी और आपका चेहरा एकदम खूबसूरत और चमक उठेगा और एक नया खूबसूरत सा ग्लो आपके चेहरे पर होगा। दोस्तों, झाइयाँ बहुत ख़राब लगती हैं दिखने में, चेहरे, चेहरा एकदम उसकी सुंदरता बर्बाद हो जाती है। तो धीरे धीरे ये झाइयाँ आपकी ख़त्म हो जाएंगी। जब तक ख़त्म ना हो आप इसको लगाते रहें। इसके साइड इफ़ेक्ट बिल्कुल नहीं है, आप जब तक इसको लगाना चाहें लगा सकते हैं, लेकिन जब इसकी झाई ख़त्म हो जाए आपके चेहरे की, तब इसका इस्तेमाल करना बंद कर दें।
दोस्तों, हमें उम्मीद है कि हमारा ये बताया नुस्खा आपको ज़रूर पसंद आया होगा। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो। और इसी के साथ हम इजाज़त चाहते हैं आपसे। हम जल्दी ही फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।